सो गाइज मेरे से काफ़ी बंदे पूछते रहते हैं कि भाई आप अपना पबजी का गेम प्ले या कैसे किस टाइप से रिकॉर्ड करते हो, तो वो सारा सीन आज आपको मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। ये जैसे मैंने मेरे सेटअप वीडियो में आपको बताया ही था मैं कहाँ पे खेलता हूँ, और मैं ऐसे मेरे आईपैड को ऐसे रख के ऐसे सिक्स फिंगर सेवन फिंगर ऐसे इस टाइप से ट्राई करता हूँ, खेलता हूँ। तो मतलब मैं यार आप टाइम वेस्ट करने वाले बंदे हैं ही नहीं, बिल्कुल सीधा पॉइंट टू पॉइंट बातें करते हैं। तो सीधा बता रहा हूँ कि किस टाइप से मैं रिकॉर्ड करता हूँ। तो आप एक तो मतलब जब मैंने स्टार्टिंग में आईपैड लिया था तब मेरे को नॉलेज ही नहीं थी, जब मैं छः सात आठ महीने पहले कि भाई क्या कैसे सारा सीन है। तो इसका क्या सीन होता था कि इसकी जो सेटिंग होती है, सेटिंग के अंदर जब जाओगे तो सेटिंग के अंदर एक होता है कंट्रोल सेंटर। कंट्रोल सेंटर में यहाँ पे होगा कस्टमाइज कंट्रोल्स, तो यहाँ पे आ जाएगा ये रहा देखो स्क्रीन रिकॉर्डर, मेरी उंगली पे आपको दिख रहा होगा। ये आपको ऐड करना होता है, आप इसको माइनस कर दोगे तो यहाँ से आप रिमूव कर सकते हो, बट अगर आपको वापस ऐड करना है तो यहाँ पे प्लस करके ये आ जाएगा। अब इसके बाद आता है वही पबजी का गेम प्ले निकालना है। तो अब आता है कि किस टाइप से रिकॉर्ड करता था, तो यहाँ से आप इसको नीचे करोगे तो यहाँ पे ये आएगा ये वाला बटन, इसको ऐसे टैप करते हैं तो ये देखो फोटो, मैं स्टार्टिंग में जो इनबिल्ट जो स्क्रीन रिकॉर्डर होगा उसमें फोटो आएगा। तो स्टार्टिंग में इसको स्टार्ट रिकॉर्डिंग, आप इसको अगर वॉइस ऑन ऑफ करके मतलब करना चाहते हो, जैसे ऑन कर दिया तो साथ साथ में आपकी भी वॉइस जाएगी, ऑफ कर दोगे तो ओनली गेम गेम की वॉइस आएगी। इस टाइप से होता था। एंड्रॉइड के अंदर ये वाला सीन इतना नहीं होता, वन प्लस के फ़ोन्स में होता है, साउंड रिकॉर्डर हो जाता है, बट उसमें ये नहीं है कि आप एक साथ दोनों चीज़ें कर सकते हो, मतलब जिसके साथ आपका साउंड भी जाए प्लस गेम का साउंड भी आए, वो सिर्फ आईओएस डिवाइसेज में ही अवेलेबल है और एंड्रॉयड में ये सब अवेलेबल नहीं है। तो आईओएस का ही मैं बता रहा हूँ बिकॉज मैं एक आईपैड प्लेयर हूँ तो आईपैड पे ही खेलता हूँ। तो ये होता था स्टार्टिंग में, बट जब क्या हुआ कि स्टार्टिंग में तो मैंने लिया था तब तो चैनल स्टार्ट ही किया था, तो स्टार्ट तो नहीं किया था बट मैं पहले से कुछ करता था। बट बाद में क्या हुआ जब चैनल थोड़ा थोड़ा पबजी की वीडियो चलने लगी तो यार इससे क्वालिटी मतलब अच्छी आती है, इनबिल्ट इन इनबिल्ट वाली जो है इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है, सिक्सटी एफ पी एस आपको देता है मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर भी। बट क्या होता है कि ये एक ग्लिच है इसके अंदर, जो इनबिल्ट अगर स्क्रीन रिकॉर्डर आप यूज करते हो कि आपका जो है कि आपका कभी साउंड नहीं जाएगा, मैक्सिमम टाइम एक ग्लिच हो जाता है। तो इसके लिए बाद में जब मैंने धीरे धीरे सर्च किया यूट्यूब पे तो मेरे को मिला ये रैक गो, ये रहा जहाँ पे आप देख रहे हो रैक गो पे अगर क्लिक करके खोलते हैं रैक गो, आप जाके मतलब ऐप स्टोर से डाउनलोड, ये पेड है बट ये है थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज़। इसके दो प्लान है, एक तो वन फिफ्टी नाइन, एक थ्री फिफ्टी नाइन। इससे भी मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करता था बीच के टाइम में, बट अभी मैं और भी मतलब अब जैसे चैनल और बूस्ट किया एकदम से तो मैंने और प्रॉपर वे में Elgato वाला सेटअप कर लिया है, आ, मतलब अपने Laptop के अंदर करता हूँ Elgato ज्वाइन करके। सबसे पहले तो ये जैसे मैंने बता दिया, अब आप कहोगे कि इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे होना होता है, तो इसका भी सेम ही सीन है। तो यहाँ से जैसे इसको नीचे की तरफ लेके आए, मतलब अरे क्या आ गया, तो जहाँ से इसको नीचे के लेके आएँगे तो इस पर डबल टैप मतलब करे रखेंगे तो ये आ रहा है rec go, R E C G O. तो इसको अगर वही स्टार्ट बटन करेंगे तो इसके अंदर, इसके अंदर जो होगा वो मतलब आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपने की होगी वो इसके ऐप के इनबिल्ट अंदर सेव होती है, सेव होती है। उसको अगर आपको सेव करना है तो सेव टू एल्बम ये रहा, मतलब सेव टू एल्बम आप कर सकते हो इस थ्री डॉट पे क्लिक करके। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो जैसे इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे आ जाता है सेव टू एल्बम। आप अपने मतलब फोटो के अंदर सेव करना चाहते हो, इसकी सेटिंग वेटिंग सब कुछ, मतलब वो तो यार आप इतने तो नॉलेज आज के दिन में हर बंदे को आपको किस टाइप से यूज करना है। तो यहाँ से होता है ये वाला सीन कंप्लीट। अब आती है कि मैं अब कैसे करता हूँ करंट टाइम में। ये तो मैं पहले करता था, स्टार्टिंग में तो मैं इनबिल्ट से ही करता था काफ़ी दिन तक की, उसमें यार मेरे गेम ग्लिच हो जाते थे, बट क्या करता, नॉलेज नहीं थी मेरे को इतनी। उसके बाद ये रेकगो वाले आके इससे अच्छा चलता था, बट इसमें क्या होता था, एक ग्लिच और होता था। रेकगो के अंदर भी एक ग्लिच है जो मैं सेकंड ऐप जो मैंने बताई है, इसमें क्या है गेम रिकॉर्ड होता है, उसके बाद मैक्सिमम ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है। मतलब वो होता है अराउंड, अगर बड़ा गेम हो ना, बड़ा गेम जैसे 25-30 मिनट में आप मर गए, वो गेम तो अच्छे से रिकॉर्ड करेगा ही, बट जिस गेम में आपने चिकन निकाला, 25-30 किल निकाले, वो वाला ये नहीं करेगा। तो दैट्स वाई मेरा दिमाग खराब हो जाता था बहुत ज़्यादा, पता नहीं क्यों इसका ग्लिच है, कर देता है बट मैक्सिमम टाइम नहीं करता। तो मैं बहुत दुखी रहता था स्टार्टिंग के टाइम में, नहीं पता था। उसके बाद मैंने अपना अभी जो करंट टाइम में मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, ये मेरा जियो फाई जो नेट चलाता है, Elgato वाले सेटअप से करता हूँ। ये मेरा Elgato, Elgato के वायर जुड़े हुए हैं और ये अपना अडेप्टर लाइटनिंग वगैरह वाला। तो इसको कनेक्ट करना है तो मतलब ये कैसे चलता है ये आपको वही आप यूट्यूब पे जाके चेक कर सकते हो। इसको आपको जैसे मतलब मैं इसको इधर आईपैड में लगा देता हूँ, अभी एक हाथ से यार फ़ोन पकड़े हुआ है मैंने, तो इसको लगा देता हूँ। और इस साइड से इसको मैं मतलब मेरे Laptop के अंदर जो इसका सेकंड वायर होता है, ये तो आप सेटअप यार यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोज पड़ी हैं, अगर ये भी कहोगे तो मैं मे भी ला सकता हूँ, बट अभी नहीं लाऊंगा इसका, पहले ही बता देता हूँ भाई। तो ये आराम से इसमें लग गया। इसके बाद इसकी ऐप होती है Elgato वालों की खुद की, मतलब Laptop के अंदर खोलोगे तो मैं दिखाता हूँ, ये रही, कहाँ गया, गेम कैप्चर एच डी, ये वाली ऐप गेम कैप्चर एच डी। इस ऐप को जब खोलते हैं तो अभी दिखाता हूँ, ये खुलने में टाइम लेता है, पता नहीं मेरा भाई पीसी Laptop स्लो है किस वजह से इतना टाइम ही लगाता है, बट ये थोड़ा सा टाइम लगाती है। खुल रहा है भाई, खुल रहा है, कुछ नहीं कर सकते इस चीज़ का। तो ये वीडियो मैं ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा। अब आप कुछ बंदे मेरे से कहेंगे कि भाई मतलब आ, एक बार चलो पहले सेटअप करके दिखा देता हूँ। ये सारा अभी आराम से मतलब एनालाइज कर रहा है सारे सिस्टम को, अपने सिस्टम से कनेक्ट करके ऐड करने का सब कुछ सारा सेटअप कर रहा है। तो गाइज जैसा कि मैंने बताया था ये वायर में थोड़ी सी दिक्कत, मतलब ये थोड़ा सा अच्छे से डालना पड़ता है। तो देखो ये मेरी स्क्रीन, मेरे जैसे मैं अभी मैं फ़ोन में चलाऊंगा तो देखना आप इधर उधर बिल्कुल मेरे पीसी के आ जाते हैं Elgato वाले सेटअप से। और यहाँ से फिर इसको रिकॉर्ड कैसे करना होता है, ये फिर स्ट्रीम लैब ओबीएस होता है, ये फ्री है, कोई पेड वेड सिस्टम नहीं है, बस आपका Elgato तो देखो यार लेना पड़ेगा, वो तो आपका सेटअप जैसे कि मैं बता रहा। तो स्ट्रीम लैब ओबीएस खुलता है, ओबीएस खुल जाता है आपको, उसके बाद दिखाता हूँ। तो ये वाला सारा सेटअप होता है, मतलब मैंने स्टार्टिंग में नॉर्मल करता था यार, फिर ही कुछ पता नहीं था, फिर धीरे धीरे ग्रोथ हुई, अच्छा करना था कंटेंट तो मैंने रैकगो यूज़ किया। उसके बाद अब और अच्छा करना था यार, अब आप डिमांड करते हो कि भाई अच्छा यार अच्छा होगा तभी तो लोग देखेंगे ना, तो मैंने Elgato वाला सेटअप कर दिया। मैं नहीं कह रहा आप स्टार्टिंग में ही Elgato लेके बैठो भाई, नॉर्मल से स्टार्ट करो, धीरे धीरे जैसे जैसे आपको ग्रोथ मिले उसी के साथ साथ आप बूस्ट करते जाओ, धीरे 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 धीरे। एकदम से करने में कोई ज़्यादा फ़ायदा है नहीं कि स्टार्टिंग में ही Elgato भी ले लो, Laptop भी ले लो और सब चीज़ ले लो, दिस इज़ नॉट बेस्ट. तो ये मेरा Elgato मतलब स्ट्रीम लैब का सेटअप है। यहाँ पे स्ट्रीम लैब में एक डायरेक्ट ऑप्शन आता है, ये वाला रिकॉर्ड आर ई सी लिखा हुआ, यहाँ पे मेरा कर्सर है, तो यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ तो रिकॉर्डिंग डायरेक्ट स्टार्ट हो जाती है। तो ये है मेरे तीन setup, how I record my game play with internal audio. External audio मैं ऐड नहीं करता, मैं वॉइस ओवर ही करता हूँ हमेशा। एक्सटर्नल कभी देखेंगे क्योंकि यार यहाँ पे करना पॉसिबल नहीं है, बाहर की साउंड काफ़ी आती रहती है। तो अब जो थर्ड चीज़ आती है कि भाई नेक्स्ट इससे आगे अग कोई स्टेप हो वो आता है, जैसा कि मैंने बताया how I make my hand setup थे। अब आप कहोगे कि भाई हैंड कैम वाला जो मतलब मैक्सिमम बंदे मेरे से कहते रहते हैं भाई hand cam hand cam hand cam. तो गाइज ये वीडियो मैं लंबी नहीं करना चाहता, ये वीडियो दो या तीन पार्ट में आएगी। मतलब पहला पार्ट तो ये हो गया कि मैं how to record my game play, और ये बेसिक मान लो अगर आप हैंड कैम वाला बना रहे हो तो ये करना ज़रूरी है, अगर आपका गेम प्ले रिकॉर्ड नहीं होगा तो हैंड कैम वाला सेटअप भी अच्छे से नहीं होगा। इसके बाद जो सेकंड चीज़ मैं करता हूँ, मतलब अब जो सेकंड वीडियो आएगी उसमें मैं बताऊंगा हाउ टू मेक मतलब हैंड कैम, फिर एक आएगी how to how to how I edit my videos. मतलब ये थ्री स्टेप है, मे भी हो सकता है नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर कर दूँ दोनों हैंड कैम और Editing वाला सेटअप, या फिर हो सकता है कि मैं भाई मतलब तीन पार्ट भी हो सकते हैं इस वीडियो के। पहला पार्ट था, मैं इसको पचास मिनट की या पंद्रह मिनट की वीडियो नहीं करना चाहता बिकॉज अभी मैं इस चैनल पे छोटी वीडियो डाल रहा हूँ, तो उसकी भी आ जाएगी। और फिर आता है कि हाउ थर्ड चीज़ हाउ आई एडिट, ये सारे आ जाएंगे, कोई बात नहीं, करते रहो। पहला पार्ट था, सेकंड पार्ट कल या परसों में आ जाएगा, मतलब how I make hand cam वाला, फिर how I edit my hand cam. Hand cam को एडिट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, उसके लिए थोड़ी सी वो थोड़ी सी अच्छे से बताऊंगा। सो करते रहो, जिस जिसके भी डाउट हो कमेंट्स में कर दो यार, रिप्लाई आप देते ही हैं। बाकी मिलते हैं साथ, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद, जय भारत।